stock market से जुड़ने के बाद आप एक करोड़ का घर और बीएमडब्ल्यू कार ले सकते हैं। क्या आपको चाहिए तो कमेंट में बताइएगा। और एक बात तो मैं बताना ही भूल गया, थाईलैंड भी जा सकते हैं और ये भी गारंटी दी जा रही है। अब सारी स्कीम जाननी है तो वीडियो को लास्ट तक तो देखना पड़ेगा ना, तो भैया लास्ट तक देखिएगा। बट उससे पहले एक सवाल आता है, डीमेट कहाँ ओपन करें? तो एक इंटरेस्टिंग सा डेटा मेरे हाथ में आया है जो बताऊंगा कि फिनवेसिया कंपनी ने अपने ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म शून्य में कुछ ऐसे चेंज लाए हैं जिससे मार्केट में बाकी ब्रोकर से अलग स्टैंड कर रहे हैं। उनके तीन सबसे मेजर एस्पेक्ट्स हैं। स्टॉक एक्सचेंजेस जैसे एनएससी, बीएसई, एमसीएक्स और एनसीडीएक्स के सारे सेगमेंट में, चाहे वो कैश या फ्यूचर या ऑप्शन हो, शून्य जीरो ब्रोकरेज ऑफर कर रहे हैं। मतलब ट्रेडिंग के लिए नो एक्स्ट्रा चार्जेस है। ये एक ऐसे रिलायबल ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है जिनके पास सारे रजिस्ट्रेशन है जैसे सेबी, एम्फी, सीडीएसएल, एनएससी, बीएसई और एनसीडीएक्स। मीन्स बिना किसी डर के आप ट्रेड और इन्वेस्ट कर सकते हैं। स्टॉक के प्रिडिक्शन के लिए कंपनी एआई का यूज करती है जो प्रेजेंट में कोई भी ब्रोकर प्रोवाइड नहीं कराता है, और साथ में जीरो एएमसी चार्ज है। अब एक मेजर कंसर्न आता है कि रिसेंटली ब्रोकर की ग्लिचेज की वजह से काफी लोगों को नुकसान हुआ है और इसमें बड़े ब्रोकर जीरोधा और ग्रो कोई भी पीछे नहीं है। तो कुछ ऐसा ही ग्लिच शून्य में भी आया था, लेकिन शून्य ने जो किया वो किसी ब्रोकर ने नहीं किया। तीन करोड़ के हुए लॉस को कंपनी ने क्लाइंट को वापस किया है। तेरह अप्रैल 2023 को कई क्लाइंट ने ग्लिच की कंप्लेन की थी, जिससे 700 केस कंपनी के पास आए थे। 12% डुप्लीकेट थे और 77% एलिजिबल थे, जिनका पूरा पैसा 27 अप्रैल तक वापस कर दिया गया था। आपने शायद ही सुना होगा कि किसी ब्रोकर ने अपने क्लाइंट के पैसे वापस किए हैं, और यही एक चीज है जो शून्य को अदर से बेहतरीन बनाती है। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप चाहें तो अकाउंट ओपन कर सकते हैं। अब चलते हैं एक करोड़ के घर, बीएमडब्ल्यू और थाईलैंड की ट्रिप पर। stock market में हमने कई तरह के स्कैम होते देखे हैं। रोज 50 से 100% प्रॉफिट वाले fraud, fake financial adviser fraud और टिप्स देने वाला स्कैम। और अब आया है सबसे लेटेस्ट इंसेंटिव स्कीम वाला नया तरीका, जिसमें फंसने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं। अब मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूं क्योंकि पूरा स्ट्रक्चर ही ऐसा बनाया गया है कि कोई भी आसानी से ट्रैप हो सकता है और आप घर बीएमडब्ल्यू के लालच में तो ट्रैप होंगे ही होंगे, थाईलैंड भी तो जाना चाहेंगे ना, क्योंकि सबका सपना होता है। ये पूरा इंसिडेंट एक pms यानी portfolio management सर्विस कंपनी का है जो अनरजिस्टर्ड है। अब अनरजिस्टर्ड होना ही तो फ्रॉड हो गया ना। तो पहली लर्निंग क्या आई कि कोई भी सेबी से रजिस्टर्ड तो हो। ये pms कंपनी बेंसुन स्टॉक ट्रेडिंग से जुड़ी हुई है। बेंसुन स्टॉक पंजाब बेस्ड एक फर्म है जो ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म के साथ साथ और सर्विस प्रोवाइड करती है, जैसे advisory, PMS service, research and analysis, जो इनकी वेबसाइट से आपके स्क्रीन पर दिख रहा है।
साथ में ये आर्टिकल मनी कंट्रोल में आया था, जहां से हमने फिर सर्च करने की कोशिश की। अब आते हैं ये पूरा स्कैम का साइकिल कंपनी ने कैसे बनाया, जिससे कि इस साइकिल को आप समझ सको और लोगों को भी बता सको, लोगों को भी अवेयर कर सको। कंपनी ने इस धोखेबाजी के लिए एमएलएम यानी मल्टी लेवल मार्केटिंग, जिसे हम पिरामिड मार्केटिंग भी कहते हैं, उसका इस्तेमाल किया। इस स्कीम के तहत कंपनी अपने एग्जिस्टिंग क्लाइंट से दो चीजें कहती है, अधिक से अधिक लोगों को कंपनी के सर्विस को हाईलाइट करके जोड़ने को, जितने लोग आएंगे उनसे हुए प्रॉफिट का एक परसेंट से दस परसेंट हिस्सा कंपनी उन्हें देने का वादा करती है, और उसके अलावा ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बुलाने के लिए एक करोड़ रुपए, बीएमडब्ल्यू कार और थाईलैंड की ट्रिप भी देती है। कंपनी का पूरा फ्रेमवर्क समझते हैं कि ये कैसे काम करता है, कैसे आपको लालच देता है। तो मान लीजिए कि आप क्लाइंट हैं इनके ए, आपको बोला गया लोगों से कनेक्ट करके उनको यहाँ ले आए और उनका अकाउंट खोलें और ट्रेड कराएं और pms कराएं। तो दूसरा जो आ रहा है, मान लीजिए कि वो बी है। अब मान लीजिए ए ने बी को मना लिया, तो इस केस में ए को अपने ट्रेडिंग का प्रॉफिट तो मिलता ही है, साथ में बी जो ट्रेडिंग करेगा और प्रॉफिट होगा उसका भी टेन परसेंट हिस्सा ए को मिलेगा। ये हुआ लेवल ए। अब अगर बी किसी पर्सन को जोड़ता है जिसको सी मान लेते हैं, तो जो भी प्रॉफिट सी करेगा उसका टेन परसेंट बी को मिलेगा, लेकिन आठ परसेंट ए को भी मिलेगा। ये हुआ लेवल टू। अब ऐसे कंपनी ने पंद्रह लेवल बनाए हैं। अब आप सोचो कितना ऑर्गेनाइज तरीके से लोगों को बेवकूफ बनाया जा रहा है। मतलब क्या-क्या चल रहा है मार्केट में लोगों को बेवकूफ बनाने के लिए, लूटने के लिए। और ऐसे स्कैम में लोग फंस जाते हैं क्योंकि ये इतने अट्रैक्टिव होते हैं कि आप मना ही नहीं कर पाओगे। किसको लगता है घर ना मिले, बीएमडब्ल्यू ना मिले। सेबी के रूल और रेगुलेशन के अकॉर्डिंग कंपनी ने दो सबसे बड़े और जरूरी नियम तोड़े हैं। पहला है pms रेगुलेशन, दूसरा है collective investment scheme regulation. PMS regulation क्यों बोला मैंने, उसका रीजन साफ है कि किसी भी फंड, सिक्योरिटी या पोर्टफोलियो मैनेज करने के लिए किसी भी कंपनी को pms यानी portfolio management सर्विस के तौर पर रजिस्टर्ड होना चाहिए। और ये तो आपको सेबी के वेबसाइट पे भी दिखेगा कि ये तो रजिस्टर्ड है ही नहीं। तो हमने भी पूरी आर एन डी की सेबी के वेबसाइट पर गए, तो मैंने वेबसाइट इसलिए दिखाई ताकि कल को आपको ऐसा कोई सर्विस लेने के लिए सोचे तो आप यहां जाकर डायरेक्टली चेक कर सकते हैं कि रजिस्टर्ड है या नहीं है। यानी कोई फर्जी में तो आपको अगर बता रहा हो तो आप यहां से खुद से चेक कर लेंगे। ऐसा ही कुछ रीजन है दूसरा, ठीक pms की तरह अगर कोई कंपनी किसी टारगेट के लिए पैसे कलेक्ट कर रही है तो उसको सेबी से एज सीआईएस यानी कलेक्टिव इन्वेस्टमेंट स्कीम की तरह रजिस्टर होना पड़ता है, और इस कंपनी के पास उसका भी क्लेरिफिकेशन नहीं है। तो आपको प्रूफ के साथ मैंने क्या दिखाया, जो काम कंपनी कर रही है जो काम कंपनी बता रही है उसके लिए जिस सेबी का रजिस्ट्रेशन होने की जरूरत है, दोनों में से कोई नहीं है। इसलिए मैंने आपको सिर्फ फ्रॉड के बारे में नहीं बताया। कोई इंसान अगर इस तरह का करता है या आपको बताता है कि हम ऐसा करते हैं तो आप कैसे चेक कर सकते हो, ये भी मैंने आपको बताया है। और इसीलिए मैंने कहा था वीडियो को लाइक भी कीजिए और शेयर भी कीजिए पूरे हिंदुस्तान में, पूरे हिंदुस्तानियों के साथ, जिससे वो समझ सकें किस लेवल पे स्कैम हो रहा है। और साथ में अगर आपके साथ भी इस तरह का कोई स्कैम हुआ है तो पूरी डिटेल info at finowings dot com पर हमारे साथ शेयर करें, जिससे कि हम उस प्रूफ के साथ वीडियो बना सकें और लोगों को अवेयर कर सकें। क्योंकि कई बार इंस्टाग्राम पे मेरे पास मैसेज आते हैं कि सर इस तरह का स्कैम या फ्रॉड चल रहा है, लेकिन सिर्फ कह देने से वीडियो बनाना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि हम यूं ही किसी पर एलिगेशन नहीं लगा सकते। अगर आप पूरे सबूत, पूरे डेटा के साथ जब हमें दोगे तो हम एक अवेयरनेस फैला सकेंगे और हम लोगों को बचा सकेंगे, जहां पर लोग समझ सकें कि सीखने में पावर है और ये BMW घर या थाईलैंड की ट्रिप यूं ही आराम से कोई नहीं दे सकता है। तो उम्मीद करूंगा लर्निंग अच्छी लगी हो तो लोगों के साथ शेयर कर दीजिएगा। Thank you so much.